नमस्कार दोस्तों, all TET taiyari channel में आप सभी साथियों का फिर से एक बार स्वागत है। साथियों, कल से शिक्षक साथी हमारे दहशत में हैं और समय से यदि विद्यालय नहीं पहुंच पा रहे हैं तो उनको ये चिंता हो रही है कि वेतन नहीं मिलेगा। यदि वेतन मिलेगा भी तो कट के मिलेगा। इस प्रकार से उनकी मन में जो है वो प्रश्न उठ रही है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि बिहार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के द्वारा जो लेटर जारी किया गया था उसमें कहा गया था कि एक अक्टूबर से जो आपको वेतन दिया जाएगा उसमें आपकी उपस्थिति ई शिक्षा कोष को भी खंगाला जाएगा। तो इसको लेकर के हमारे साथी परेशान हो रहे हैं। देखिए, परेशान होने की कोई आवश्यकता नहीं है। जो टाइम शिक्षा विभाग ने दिया है उस पर जाने के लिए आप अपनी तरफ से पूरी प्रयास कीजिए। हाँ, कहीं लेट हो जाता है किसी दिन तो इसके लिए डरना नहीं है, इसके लिए घबराना नहीं है कि वेतन कट जाएगा। मैं इसलिए ये बात कह रहा हूं कि ये जो आपके सामने में कटिंग है इसमें डेट वाइज आपकी उपस्थिति जो है वो दिखाया गया है, जिसमें आपने जो अटेंडेंस बनाया है उसमें एब्सेंट प्रेजेंट करके भी दिया गया है, अटेंडेंस का भी एक दिया गया है, कितने बजे आप विद्यालय में प्रवेश किए हैं और जो दायरा दिया गया है ऑनलाइन हाजिरी उपस्थिति का वो भी यहां पर दिखाया गया है। सबसे महत्वपूर्ण इसमें यह है कि नौ बज के जैसे ही एक मिनट पे आप पहुंचे हैं या नौ बजे पहुंचे हैं तो उसको रेड कर दिया गया है और आठ उनसठ तक ब्लैक ही रखा गया है, ग्रीन ही रखा गया है। वहीं आउट टाइम में जो आप विद्यालय छोड़ के आते हैं उसमें चार तीस से पहले यदि आपने आउट कर दिया घर आने के लिए तो वहां पर भी रेड कर दिया गया है। और कहीं-कहीं पर तो इसमें यह बात भी कहा, अ, किया गया है लेट इन not out, आपने उस दिन आउट किया ही नहीं। देखिए, ये सब जो है ना, ये कहीं से भी धरातल पर सही नहीं हो सकता है। इसमें कई लोग गलत भी हो सकते हैं तो कई लोग सही भी हो सकते हैं। अब बात करूं, कोई शिक्षक ऐसे भी हैं जो हमारे सामने में हैं, वो चार तीस से प्रयास करते रहते हैं, करते रहते हैं, उनका होता ही नहीं है। चार पचपन हो जाता है, पाँच बज जाता है विद्यालय पर, तब भी नहीं होता है, वो लगातार प्रयास करते रहते हैं। और हमने ये भी देखा है कि आठ बज के पैंतीस मिनट चालीस मिनट पर शिक्षक पहुंच जा रहा है विद्यालय में, पैंतालीस मिनट पचास मिनट पे, और वो अपनी उपस्थिति दर्ज करना चाहता है पर होता ही नहीं है। अब वो ऊपर से कुछ खराबी होता है या उनकी मोबाइल में कोई समस्या है या डाटा की कमी है या नेटवर्क की कमी है, ये पता ही नहीं चल पाता है। तो क्या इसमें शिक्षकों की गलती है? प्रत्यक्ष को प्रमाण दिखाने की क्या आवश्यकता पड़ती है? और ये जितने भी माध्यम हैं, क्या ये शत प्रतिशत सही होगा? ऐसा हो सकता है? तो इसलिए आपको घबराना नहीं है। आप इसके जल्दी में तेजी से जाइएगा, गाड़ी को एकदम सौ पे कर दीजिएगा और बीच में हो सके कि आप क्षतिग्रस्त होकर के विद्यालय कभी नहीं पहुंच पाए। ऐसा किसी के साथ ना हो, लेकिन हो जाता है। कई साथी हमारे चिंता में होते हैं, कई साथी हमारे किसी समस्या में होते हैं और उसके साथ साथ उनको विद्यालय भी करना होता है, तो स्वाभाविक है उनसे ये गलती हो जाती है। तो उसमें लोगों का कहना यही होता है कि इनके भाग्य में यही लिखा हुआ था, इसीलिए ऐसा हो गया। ये सब कुछ नहीं होता है। भाग्य में कुछ क्या लिखा है नहीं लिखा है किसी ने नहीं देखा है। आपके कर्म पर ही सब कुछ आधारित है। आप कैसा कर्म कर रहे हैं, आप लेट से घर से निकल रहे हैं तो जल्दीबाजी कीजिएगा और आपका एक्सीडेंट होगा, तो इसमें कर्म क्या करेगा, भाग्य क्या करेगा भाई। तो इसलिए आप चिंता ना करें, अपनी समय से घर से निकलें, क्योंकि नौ बजे आपको विद्यालय पहुंच जाना है, बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा देना है, आप दे भी रहे हैं। और ये दो चार पाँच दस मिनट की जल्दीबाजी में आप अपने आप को ही समाप्त कर दें, वो कहीं से भी उचित नहीं होगा, ये मेरा मानना है। सरकार विभाग अपने तरफ से जो कर रही है वो करने दीजिए, उसमें हमसे जो हो पाएगा हम सहायता करेंगे। ऐसी बात नहीं है कि हम उसका विरोध करेंगे, हम सहायता करेंगे, क्योंकि हमने प्रण किया है कि भाई नौ से चार बजे तक या साढ़े चार बजे तक जो भी शिक्षा विभाग का समय सारणी है उसके अनुसार बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा दूंगा, तो उसमें कहीं से भी पीछे नहीं हटने वाला हूं। पर ऐसा देखने से क्या होता है, अपने आप में ही चिंता होती है कि नहीं कल जो है पहुंच जाएंगे, एकदम जल्दी भागेंगे यहाँ से। तो इसलिए घबराना नहीं है, वेतन कटेगा, जो होगा जैसा होगा, लेकिन स्कूल जो है सही से पहुंचिएगा, अपने आप को सुरक्षित रख के पहुंचिएगा। यही मेरा निवेदन होगा आपसे। और ये वीडियो बनाने के का भी मकसद मेरा यही था, क्योंकि आप सभी लगातार कल से कॉल भी कर रहे थे कि देखिए सर इसमें तो ऐसा लिखा हुआ है, ऐसा लिखा हुआ है, तो क्या वेतन नहीं मिलेगा? मिलेगा भी तो पाँच दिन का काट के मिलेगा। ऐसा नहीं है, ये कोई प्राइवेट नहीं है जो आप समझ रहे हैं कि काट के वेतन मिल जाएगा ऐसा। तो आप बने रहिए all TET taiyari channel के साथ। यदि इसमें भी कुछ और प्रयास करना होगा तो हम सभी मिल करके करेंगे। आप इस वीडियो को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, जिससे कि जितने भी हमारे साथी हैं वो सजग सतर्क सावधान रहें और आगे सभी मिल करके हम लोग काम करेंगे, जो भी होगा बच्चों के हित में। तो अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। सधन्यवाद साथियों।